वेलकम फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में ये देखिए फ्रेंड्स ये मेरा बाहर का व्यूज है चलिए घर के अंदर चलते हैं ये देखिए फ्रेंड्स मैं घर के अंदर आ गई ये देखिए ये मेरा चप्पल का स्टेंड है इसमें चप्पल जी उतर रखते हैं हम लोग ये कुर्सी है ये कार्टून है इसमें मेरे हजबेंड का कमपनी से सामान आता है ये देखिए फ्रेंड्स ये मेरा पलंग है यह हिंगर है, इदर हम लोग थोड़ा बहुत कपड़ा टांग देते हैं, मेरे हजबेंड का रहता है, कपड़ा बच्चे लोग का रहता है, यह देखे फ्रेंड्स, इदर बैग है मेरे बच्चे लोग का, यह टीवी है, यह देखे सेनिटाइजर है, इदर बाहर से धूप आती है, सेटर लगा है, तो बाहर से धूप आते रहती है घर में, यह देखे फ्रेंड्स, यह मेरा मंदिल है, जो कि मुझे बहुत ही प्यारा लगता है, आप लोगों को कैसा लगा मेरा मंदिल, आप कमेंड बॉक्स में ज़रूर बताना, यह देखे फ्रेंड्स, आप एक बार फिर से देख लीजे मेरा मंदिल, चलिए फ्रेंड्स, यह देखे फ्रेंड्स, यह मेरा बच्चे लोग का स्टैंड है, बुक रखने का, इसमें मेरे बच्चे लोग का बुक है, और यह सीड़ी लगी है, घर में ही है सीड़ी, घर के अंदर ही आगे वाले ही रूम में, जो कि हम लोग वोपर जाते हैं, उपर भी दो रूम है, यह देख लीजे, आप एक बार फिर से मेरा आगे वाला रूम देख लीजे, इसको ह चलिए फ्रेंट्स किचन में चलते हैं, यह देखें फ्रेंट्स में किचन में आ गई हूँ, यह मेरा गैस चुला है, यह देखें फ्रेंट्स, इधर में अपना सब मसाला वगएर रखती हूँ, यह देख लीजे आप, जो किचन का सब जरूरे सामान है, सब मेरा इदर ही रहता है, किचन में ही, देखिए फ्रेंड्स आपको मेरा कीचन कैसा लगा आप कमेंड बॉक्स में जरूर रता ना फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लेज आप मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए गा ये देखिए ये मेरा बरतन का स्टेंड है ये टाकी है इसमें मैं पानी भरके रखते हैं इमर्जेंसे के लिए वैसे तो हमारे धरनल डेली आता है ये देखिए ये मेरी मूरी है वो आटर का डब्बा है और इसमें अपना मैं जो सामान बच जाता है वो रख देती हूँ ये सब डब्बे में वो मेरा मिक्सी है वो मेरा स्टैंड था सबजी का ये देखिए फ्रेंट्स ये जर्ना है गेहु जाडती हूँ मैं गेहु लेती हूँ उसको पिसाती हूँ आटे को गेहु को मैं आटा रेडिमेट नहीं लेती हूँ, ये मेरा मसीन है मसीन के उपर मेरे बच्चे लोग का मेरे हस्बेंड का बैग रखा था ये देखिए, हम लोग मटके का पानी पीते हैं ये दिखें फ्रेंट्स, एक और मोरी है, मैं आपको दिखा देती हूँ इधर भी नल लगा है, ये दिखें फ्रेंट्स, इधर भी एक गल्ली है, वो भी हम लोगों की ही है मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए, क्योंकि दोनों तरब से रास्ता है ये रास्ता चॉल के तरफ निकलता है, और जो सामने से हम लोग आए, वो रोड के तरफ रहता है, रोड के तरफ रहता है रास्ता आपको मेरा कीचन कैसा लगा है, आप कमेंड बॉक्स में जरूर बताना फ्रेंट्स चलिए, अभी हम लोग उपर चलते हैं, तो एक बार ये देखिए फ्रेंट्स, इसी सीडी से हम लोग उपर चलते हैं तो चलिए, आप लोग भी चलिए मेरे साथ उपर, अभी उपर का रूम दिखाती हूँ हम लोग जोइन फैमिले में रहते हैं, उपर मैं और मेरी देवरानी रहती हैं सबसे पहले मैं आपको अपने देवरानी करूँ, इधर अंधेरा है फ्रेंट्स, इग्नोर करना क्योंकि उदर उजाला नहीं था, दोनों दरवाजे बंद थे उपर के, इसके लिए उगली में लाइट लगी नहीं है ये देखें फ्रेंट्स, मैं अपने देवरानी के रूम में आ गई, अभी मैं लाइट जला देती हूँ ये देखें, मैंने लाइट को जला दिया, आप देख सकते हैं, इदर एक छोटी सी लकड़ी की आलमारी बनी है, वो मेरा वाला रूम है, ये मेरी देरानी का है ये देखिए, टी भी है, ये घड़ी है, इदर भी छोटा मुटा बैर जोला टांग के रखते हैं आपको कैसा लगा आप कमेंड बॉक्स में जरूर बतना फ्रेंट्स ये देखिए, ये लकड़ी की आलमारी है, इसमें वो अपने बच्चे लोग का और अपना कपड़ा रखती है ये कुर्सी है ये देखिए, ये वाला मेरा रूम था, अभी मैं चलूँगी, पहले ये पूरा दिखा देती हूँ चलिए, बालकनी में चलते हैं ये देखिए, फ्रेंट्स, हम लोग आ गए बालकनी में आपको कैसा लगा है? इधर भी हम लोग मटका में पानी भर के रखते हैं ये देखिए, फ्रेंट्स, मैं आपको बाहर का व्यूस दिखाती हूँ ये देखिए, फ्रेंट्स, बहुत ही अच्छा नजारा लगता है सुबसुब आपको कैसा लगा? आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना अगर फ्रेंट्स, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लेज आप मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लेजिए आपके सपोर्ट की विवना मैं कुछ नहीं कर सकती ये देखिए, फ्रेंट्स ये बालकनी है तो चलिए फ्रेंट्स चलते हैं रूम में ये देखिए, इदर नीची ही गद्दे बिचा के सोते हैं लोग आप देख सकते हैं तो चलिए फ्रेंट्स मैं आपको अपना बेडरूम दिखा देते हैं मैं दर्वाजा कर रहे हैं तो चलिए फ्रेंट्स ये देखिए आपको मेरा बेडरूम कैसा लगा आप कमेंड बॉक्स में जरूर बताना मेरे घर में भी आलमारी नहीं है ऐसे ही बनी है तो मैं रखती हूं मैं ये देखिए फ्रेंट्स ये मेरे बच्च लोग को पढ़ने का लैंप हे ये टच करने से ही जलता है फ्रेंट्स ये देखिए आप इसको तीन बार टच करेंगे तो सबसे तेज हो जाएगा चौती बार बंद हो जाता है यह देखिए एक बार टच करो तो थोड़ा सजलता है मैं आपको दिखाती हूँ इदर बटन नहीं है आप देख सकते हैं कहीं पर भी आप टच करें एक बार में इतना जलेगा तुसरी बार टच करेंगे तो इससे तेज तीसी रिवार सबसे तेज जलता है चौती बार बंद हो जाता है बहुत ही अच्छा लैंब है यह कंप्यूटर है मेरे बच्चे लोग का यह देखे फ्रेंट सीदर मेरे हर्जड्रेंट का यालमारी में बुक रहता है और मेरे बच्चे लोग का मिनी बैंक है और यह मेरे इसमें साड़ी रहता है और फ्रेस है यह देखे इधर मेरे सब अर्टिफिशिल lement इका डबबा है ये मेरी अटेची है और ये मेरा टेबल फैन है बैग है ये देखे इधर मैं को सामा रख्यूंँ जो अंजरूरी नहीं रहता है जदा इधर ही रख देती हूँ उसको धख देती हूँ ये मैं इधर भी मतका रखी हूँ बॉटल मनजन ये सब रखी मारी इदर भी पानी ही रखती हूं देखे अहिए ये फैन प्रेंट्स ये मेरा होग की और ही ये एक और आलमारे है ये इधर में अपना छोटों मोटा सामान रखती हूं, यह कुर्सी पे मैं अपना बिस्ता रखती हूं, इस बैग में लैपटॉप है, इधर मेरे हजबेंड का सब कुपड़ा टांगा हुआ है, अगर फ्रेंड्स आपको मेरे ये वीडियो अच्छा लगे ताप मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, और मेरे च रिपोर्ट करते रहें, बाए बाए